जाहिन दोस्तों मैं दिव्या लेकर आई हूँ एक और ब्यूटिफुल डे आपकी एडवांस मेकप क्लास का और फ्रेंड्स आँची क्लास तो बहुत इमेजिंग होने वाली है क्योंकि इसमें मैं आपको सिखाने वाली हूँ क्लास में आपको बताने वाली हूँ तो टेकनीक को अच्छे से सीखने के लिए वीडियो को एंड तक दिखेगा चैनल पर नए है तो जद इसे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बैल आकन दबा दीजिएगा नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए लाइक शेयर कमेंट कम आइमर करके बेस बना दिया है एक सिंगल फांडेशन में इनके फेस पे दिया है हुड़ा ब्यूटी का ट्रस्ट लेजिए क्योंकि वह हाइपिगमेंटी होता है फुल कवरेज क्रियेट करता है तो जिससे आपको आइडिया मिल जाता है कि अब आई मीकप में आप क्या करन ब्राउन से तो मैंने ब्राइडल में यहापर कंटूरिंग दिखने वाल नहीं है इसके उपर पिगमेंट या गलेटर आजाएंगे जिससे यह काफी मिनिमाईज हो जाएगा तो आई में भी मुझे लगता है कि अगर आप इस टेक्नीक से करते हो तो बहुत इजी और फास् तो आप चाहों तो इतना सिंगल आई शाड़ो देखकर भी अपने आई मीकप को डन कर सकता है तो आज की जो क्लास है में मेरे बेस से रिलेटेड है आप लोगों में से काफी सारे लोग बुलते हैं कि मैं कुछ ऐसा बताई है कि बेस खराब हो जाता ऑक्सिडाइज हो जात तो यू नो कि वो ऑक्सिडाइज हो सकता यानि कि जिसको हम बहुते ग्रे हो जाता है तो उस प्रॉब्लम को हम कैसे डील करेंगे वो मैं आज की क्लास में आपको बताने वाली हूं आप चाहो तो बिना बेस बनाए भी आई मीकप कर सकते हो बट पहले एक कोटिंग लगाने है ऑक्सिडाइज होता है तो वो कितना हो सकता है तो एक सिंगल कोटिंग बेस का लगाना बहुत जरूरी है आप अपने कोडिंग चूज कर सकते हैं मैंने इनको इनका फेर कलर याने की ट्रेस्ट लेचेश शेड दिया है जो एक तिरी से मीडियम शेड है बट इनका विटी आते हैं तो बेस कुछ लोगों को लगता है कि जो पैलेट के अंदर आते वो बेस होता है कुछ लोगों को लगता है कि लिक्विड जो है वो फाउंडेशन है बट ऐसा कुछ नहीं होता फाउंडेशन और बेस का एक ही काम है आपकी स्किन प्रॉब्रम को हाइट करना उनको करना तो आप देख सकते हो कि यहां पर जो मैंने बेस लगाया है इनको या फांडेशन जो अप्लिकेट किया है वो हलका सा वाम टोन में है यानि कि यलो टोन में है और यह हमारी इंडियन सकीन पर कहीं ना कहीं वहलका सा कवरेज भी करता है तो हुडा ब्यूटी का ड्रॉस लेचे शेड अप दिहान रखेगा मीडियम शेडर बट यह हमारी इंडियन स्केन पर बहुत अच्छा जाता है यानि कि मेडियम कॉम्प्लेक्शन पर अपने फ्यार करना है उन पर यहां प पर लाइन को तो यह ट्रेक्टिवाइब करूं आफरे हैसि अपवर्ड उप्वर्ड में स liberal के अए और आंकर लीरोपीजन चौर्ब देख सकते हो ऍाइडील न सब्सक्राहर चाहिए हमें विंद लिए बेस कंसिलर बेस बनाने के लिए हमें क्या चाहिए हमें चाहिए डाक बेस इसकिन से मैच करता हुआ औरियंडल शेड है यह ब्राउन कलर और यह सकिन का डाकर शेड है तो यह लिया मैंने 20-30% और और जी न्यूटरिलाइजर 10-20% एंद इनका फिरर बेस जैसे की होडा ब्यू इस से एपलिकेट करेंगे आपने पेंटिंग पॉर्म में इसे लगाना है और आपने इनकी इसकिन का एक बढ़िया सा कंसिलर बेस बना दिया है तो एपलिकेट करने के बाद अच्छे से पॉलिश करते हुए बफिंग करें और यू कन सी कि इनस्ट इनकी इसकिन पर एक हो जाती है यह आप मेकप डन होने के बाद यानि कि आपने मेकप कर दिया है और उसके बाद भी आपका क्लाइंट आप से बोलता है कि मेरा हाइलेटिंग एरिया यह कुछ पार्ट ऑक्सिडाइज हो रहा है तो आप इस टेक्नीक से एक कंसिलर बेस बना के उस पर्टिकुलर करेंगे नाव फिक्स विद पाउडर तो अब देख सकते सिंगल बेस में ही इनका बहुत अच्छा सा लुक आगा पाउडर फिक्स करने के बाद यहां पर मैं ब्राइडल मेकप है तो एरबश करूंगी तो एरबश का मैंने प्रॉपर डिटेल क्लास पहले बनाई हुई है वह डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगी तो एक लाइट सा कोटिंग में एरबश फांडरेशन का दे रही हूं और इससे मैं सिर्फ हाइलेटिंग एरिया पर ही अप्लिकेट करूंगी ताकि इनका जो हाइलेटिंग एरिया है और इसमेंने 003 नंबर लिया है तो जो हमारा लाइट यानिया के आईवरी क्लॉर रह को नहीं कि इस तुर आपने से इतना डिस्टेंग रखते हुए यूर्टेटे करें हो अनौ पने जो आ इस तरीके से इतना डिस्टेंस रखते हुए這種 ऑisesti ब्रश्माइब ब्रशब्स आपो इस तरीके से मुश्माजना है औ लेखा है मशीन को फोर फिंगर का डिस्टेंस मेंटेन रखते हुए साइड और फोरेट से मैं अप्लिकेट करना स्टार्ट करोंगी और बहुत स्लोली स्लोली आपने सरकल बनाना है अगर अगर पिगनर हो तो आप बहुत तेज प्रेशर पर याने कि बहुत ज्यादा तेज फ आप बहुत बहुत देखना स्टार्ट होता है एर ब्रश से पहले अपने आइलेश अप्रिकेट नहीं करनी है एर ब्रश मेंट फिनिश करने के बाद आप आइलेश लगाएंगे तो और अच्छा रिजल्ट आएगा क्यों करते हो तो लेश पर कलर आ जाता है बड़ मेरा न ब्लश बहुत अच्छे से बिजबल होता है बहुत अच्छे से दिखता है तो आप देख सकते हैं ब्लशी चीक्स हाइलेटिंग करके में आप अप्र एप्लिकेट करे हूं और रियर में यह जो मेकप है मेरा हाफ एन आर के अंदर डन हो गया है अलरी तो वीडियो में हो सकत है आपको और कम में दिखे ना कंसी एक प्रॉपर हाइड डेफिनिशन बेस इनके बन चुका है नहीं बस ध्यान रखना है कि हर किसी यह कंसीलर बेस उनके स्किन के मैचिंग फांडिशन डार और लाइट कलर से ही बनेगा और न्यूटिलाइजर अकॉर्डिंग तो स्किन प कोई भी क्वेशन है डाउट है तो पूछ सकते हैं जहीं दोस्तों मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखें बागाई